साथियों नमस्कार, आज मैं पशु चिकित्सा में उपयोग लिए जाने वाले एक ऐसे इंजेक्शन के बारे में आपको बताने जा रहा हूं जो कि यूनिवर्सल है, बहुत ही ज्यादा उपयोगी है। और पशु चिकित्सा की अगर बात की जाए तो इसके बगैर शायद पशु चिकित्सा संभव भी नहीं है। जी हां, आपने टाइटल और थंबनेल में देख ही लिया होगा, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, जो कि टेबलेट फॉर्म में भी आता है तो इंजेक्शन फॉर्म में भी आता है। मैं विशेष तौर से इस वीडियो में आपको ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन के बारे में बताने जा रहा हूं। अब जहां पे बात इंजेक्शन की चलती है तो ये दो प्रकार से आता है। पहला आता है जो 50 mg पर ml के रूप में आता है, यानी एक ml में कितना होता है, 50 mg होता है। और दूसरा मार्केट में इंजेक्शन आता है वो आता है 200 mg पर ml, यानी दो प्रकार के आते हैं। यहां पे आप सभी को यह जानकारी होना बहुत ज्यादा जरूरी है कि हमें पशु चिकित्सा में नॉर्मली सिर्फ 50 mg पर ml वाला ही यूज करना है। जो 200 mg पर ml वाला होता है वो लॉन्ग एक्टिंग होता है, यानी जिसे हम एलए इंजेक्शन बोलते हैं। और एलए इंजेक्शन की कई प्रकार की कमियां हैं, अगर आप कहेंगे तो मैं एक अलग वीडियो में पूरा का पूरा एलए के बारे में विस्तार से जानकारी दे दूंगा, जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप बता देना। लेकिन विशेष तौर से जहां पर नॉर्मल इंजेक्शन है जो 50 mg पर ml वाला, उसकी पूरी डिटेलिंग आज मैं करने वाला हूं कि पशु चिकित्सा में यह कहां कहां उपयोग में लिया जाता है, कहां उपयोग में नहीं लिया जाता, दूधारू यानी दूध देने वाले जानवरों को लगाएंगे या नहीं लगाएंगे, गाभिन को लगाएंगे तो कैसे लगाएंगे और किन किन बीमारियों में लगाएंगे, किन किन बातों का हम ध्यान रखेंगे, काफ को यानी छोटे बच्चों को हम कैसे लगाएंगे, ये सारी बातें क्लियर होने वाली है। इसके अलावा कई ऐसी चीजें और भी है साथियों, जैसे किन किन बीमारियों में इसे उपयोग में लेना है और कैसे उपयोग में लेना है, क्योंकि अलग अलग बीमारियों में इसका उपयोग भी अलग अलग रहेगा। इसके अलावा किन किन इंजेक्शनों के साथ इसको उपयोग में लें, किन किन के साथ ना उपयोग में लें, ये भी एक बहुत ही बड़ी बात है। इसे कहां पर रखें यानी स्टोर कैसे करें, कितनी मात्रा में हमें लगाना है, कैसे कैसे लगाना है, ये सारी बातें आज इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाह रहा हूं कि आप हमारे इस चैनल को इतना लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर रहे हैं। धन्यवाद आप सभी का। आइए वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन जो 50 mg पर ml वाला जो इंजेक्शन है, ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक का मतलब है बैक्टीरिया को किल करने वाला है, बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकने वाला है, सभी बैक्टीरियल बीमारियों में रामबाण औषधि है। तो ये एंटीबायोटिक है। इसके अलावा ब्रॉड स्पेक्ट्रम, ब्रॉड स्पेक्ट्रम का मतलब है ये ग्राम पॉजिटिव, ग्राम नेगेटिव दोनों प्रकार के बैक्टीरियाज पे काम करता है। ये आप पूछेंगे ग्राम पॉजिटिव नेगेटिव क्या आ गया। इसके अलावा ये एरोबिक और एनारोबिक बैक्टीरिया पे भी काम करता है। तो ये चारों शब्द थोड़े अटपटे आए हैं, अगर आप निवेदन करेंगे तो इन पे भी मैं आपको एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि कौन कौन से बैक्टीरियाज है। हालांकि हमने इन्फेक्शन कितने प्रकार के होते हैं वो सारे एक वीडियो में जानकारी दिया था, जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, पशु चिकित्सक भाइयों के लिए बहुत ही ज्यादा उपयोगी है, आप देख लेना। इसके अलावा कई बार ये प्रोटोजोअल डिजीज में भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है या वायरल डिजीज में भी इसका उपयोग बहुत ही शानदार रहता है। यानी जो ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन है वो बैक्टीरियल, वायरल, प्रोटोजोअल सभी बीमारियों में काम आता है। अब कई भाई पूछते हैं कि ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन हम कौन सी बीमारियों में लगाएं, कौन सी बीमारियों में ये उपयोग में लेता है, तो मैं इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कर देता हूं कि ये लगभग सभी बीमारियों, यानी जितनी भी बीमारियां पशुओं को इन्फेक्शन की वजह से होती है, जो कि 90% तक होती है, आपको पता है, तो 90% बीमारियों में इसका उपयोग होता है। अगर मैं नाम गिनाने लग गया ना तो ये वीडियो बहुत ही छोटा पड़ जाएगा। क्यों? क्योंकि नाम अनगिनत है। जितनी भी बीमारियां हैं आप ये समझ लें सभी में ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन लगा सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है इसमें, कहां कहां नहीं लगाएंगे। देखिए इसकी तीन प्रॉब्लम्स जो है वो बहुत ही ज्यादा है। पहली प्रॉब्लम है कि ये दूध को कम कर देता है, ये इसका नेगेटिव इफेक्ट है, यानी दूध देने वाले जानवरों में अगर आप लगाएंगे तो उसका दूध कम हो जाएगा। सेकंड जो बात है, ये गाभिन के लिए सुरक्षित नहीं है, यानी अगर आप गाभिन को लगा रहे हैं तो ये सोचिए रिस्क ले रहे हैं। तीसरी जो चीज है कि ये पशुओं में जलन करता है, ये बहुत ही बड़ा है, छोटे काफ में लगाते हैं उछलता रहता है, बकरे बकरियों में लगाते हैं उछलता रहता है। ये तीन जो है इसके नेगेटिव पॉइंट है। लेकिन कई पशु चिकित्सक भाई है जो कॉल के माध्यम से हमसे जुड़े हुए हैं, सर दूध दे रही है, हमने भी, हमारे पास सिर्फ ऑक्सी है, दूसरा कोई एंटीबायोटिक है नहीं और हम लगाना चाहते हैं तो क्या करें। अगर बाय the way emergency हो गई और आप लगाना चाहते हैं तो B complex with liver extract का जो इंजेक्शन आता है मार्केट में, जैसे बेलामेल इंजेक्शन के बारे में हमने डिटेल से जानकारी दी थी, जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप देख लेना, उसे आप साथ में लगाएं। अगर मान लीजिए बुखार ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, तो मात्रा उसकी आधी लगाएं, लेकिन अगर बुखार 104 से कम है तो आप उसकी मात्रा जो है वो पूरी पूरी इसके साथ लगाएं, जिससे कुछ हद तक इसके नेगेटिव इफेक्ट को कम किया जा सकता है। इसके बाद गाभिन के लिए कोई पशु चिकित्सक भाई जो है हमने तो लगा दिया, उसके बाद हमें पता चला कि गाभिन है, अरे भाई गाभिन को नहीं लगाना है। उसके अलावा अगर लगा दिया फिर पता चला है तो एक इंजेक्शन आता है हाइड्रोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन का, तो उस हाइड्रोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन वाला जो इंजेक्शन है उसे बाद में लगाना पड़ता है। तो नुकसान क्या होगा, तीन नुकसान होगा। पहला नुकसान, गाभिन गाय भैंस का दूध वैसे भी कम हो जाता है, फिर आपने ऊपर से ऑक्सी लगा दिया तो और दूध कम हो जाएगा, फिर ऑक्सी के नेगेटिव इफेक्ट को कम करने के लिए आपने हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन लगा दिया तो दूध बिल्कुल कम हो जाएगा, यानी पशुपालक भाई का बहुत ज्यादा नुकसान होगा। इसलिए आप कभी भी गाभिन को ना लगाएं, बहुत ही अच्छा रहेगा। इसके अलावा बात आती है जलन की, तो जलन की समस्या को दूर करने का भी एक उपाय है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है तो हम लगाना भी चाहेंगे, छोटे बच्चों में जलन भी होगी, तो उसके लिए आप इसे आईवी लगा सकते हैं, यानी इंट्रावीनस, यानी नस में, वेन में, जुगुलर वेन में आप आराम से लगा सकते हैं। आईवी लगाएंगे तो जलन भी नहीं होगी, क्योंकि इसके जो है ना वो तीन रूट होते हैं। ये इंट्रामस्कुलर भी लगता है, यानी मांस में भी लगता है, तो चमड़ी में भी लगता है, यानी सबकट भी लगता है, और आईवी भी लगता है। तो आईवी लगा देंगे तो उससे जलन जो है वो कम हो जाएगी। इसके अलावा जो भी ड्रिप चढ़ा रहे हैं, जैसे आरएल लगा रहे हैं, डीएनएस लगा रहे हैं, इंट्रालाइट लगा रहे हैं, इन तीनों का उपयोग कहां कहां किया जाता है वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो ये जब आप लगा रहे हैं तो उसमें मिलाने के लिए जो सबसे बेस्ट एंटीबायोटिक है वो एंटीबायोटिक ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन है, बहुत ही शानदार रहता है। इसे आप जैसे इंजेक्शन ट्राइबीवेट आता है, मेथिल कोबालामिन आता है, टोनोफोस्फोन आता है, डेक्सामेथासोन आता है, इन सभी के साथ मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन किन किन इंजेक्शनों के साथ नहीं मिलाना है, एक तो आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि किसी भी अन्य एंटीबायोटिक के साथ इसे नहीं लगाना है। अगर आपने कोई अन्य एंटीबायोटिक लगाने का विचार किया है तो प्लीज ऑक्सी ना लगाएं। इसके अलावा जहां पे भी आप प्लेन कैल्शियम चढ़ा रहे हैं, जैसे कैल्बरोल आती है या कैल्शियम मैग्नीशियम, ये सॉरी कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट के जो भी इंजेक्शन आते हैं, उनके साथ इसे कभी भी ना लगाएं, ये नुकसान कर सकता है। अब जब ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, यानी कि सभी बैक्टीरिया को किल करने वाला है, तो आप अगर एक अन्य एंटीबायोटिक लगा रहे हैं तो बहुत ज्यादा नुकसान आप पशुपालक का और पशु का कर रहे हैं, ये विशेष ध्यान रखें। इसके अलावा इसका जो स्टोरेज करना है, कई भाई जो है वो इसे धूप में रख देते हैं, धूप में रखने से बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, फिर इसका इफेक्ट नहीं रहेगा। इसको जो स्टोर करना है रूम टेम्परेचर यानी 10 डिग्री से 30 डिग्री के बीच में ही स्टोर करना है, कभी फ्रीज में भी नहीं रखना है। ऐसा ना हो कि आप फ्रीज में रख दें, फ्रीज का टेम्परेचर जो है वो 10 डिग्री से कम होता है, तो धूप में और फ्रीज में आपको नहीं रखना है। इसके अलावा बात करते हैं मात्राओं की। मात्राएं इसकी 1 एम एल यानी 1 एम एल जो है वो 10 किलो बॉडी वेट पे लगाना है। यानी अगर आपकी बकरी 50 किलो की है, जो आप इलाज करने जा रहे हैं सॉरी, वो बकरी 50 किलो की है तो उसे 5 एम एल लगा सकते हैं, 40 किलो की है तो 4 एम एल लगा सकते हैं। इस प्रकार से मात्राओं को डिसाइड कर ले। भैंस जो है वो अगर 400 किलो की है तो 40 एम एल लगाना पड़ेगा, 300 किलो की है तो 30 एम एल लगाना पड़ेगा, पर्याप्त रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा ये तो हो गए इंजेक्टेबल रूप, यानी जो हम इंजेक्शन लगाते हैं उस रूप में। इसके अलावा इसका जो उपयोग है वो साथियों घाव में भी किया जाता है। कहीं पे भी बॉडी पे अगर घाव हो गया है और ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन वाला इंजेक्शन आपने अंगुली पे लेके लगा दिया है, या मान लीजिए सींग पे, थन पे, कहीं पे भी घाव हो गया है, उसमें ये बहुत ही शानदार काम करता है, घाव में अच्छा रिजल्ट है। कई बार तो ह्यूमन में भी जो घाव ऑपरेशन के होते हैं महीने महीने नहीं भरते हैं, तो वो ह्यूमन वाले भी हमसे ले जाकर के लगा के लगा देते हैं और घाव भर जाते हैं। यानी घाव भराने में इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट रहता है। इसके अलावा आंख में, मान लीजिए आंख में कुछ गिर गया है, आंख में घाव हो गया है, उसमें भी आंख में इसे डाला जा सकता है, कान में भी डाला जा सकता है, कान को साफ करके और कान में भी इसको डाला जा सकता है। इसके अलावा जो भी इंट्रामेमरी हम लगाते हैं, जैसे मान लीजिए इंट्रा ऑक्सी आपने थनेला में यूज़ किया है और इंट्रामेमरी आप लगाना चाहते हैं, दूसरा एंटीबायोटिक आपके पास था नहीं, तो इसे इंट्रामेमरी भी लगाया जा सकता है। कई भाई जो है इसको इंट्रायूटेराइन लगाते हैं, यानी बच्चेदानी में सफाई करने के लिए यूज करते हैं। यहां मैं थोड़ा सा अड़चन पैदा करूंगा कि सफाई करने वाले केसेस में अक्सर क्या होता है, बच्चेदानी में इंफेक्शन होता है।
तो जब बच्चेदानी के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए हम इसे पुश करते हैं अंदर, तो बहुत ज़्यादा जलन करता है और उस जलन की वजह से कई पशुओं में प्रोलैप्स की शिकायत हो जाती है, यानी शरीर दिखाने की शिकायत। वैसे भी बच्चेदानी में इन्फेक्शन रहेगा, पशु शरीर दिखाने वाला होगा, लेकिन अगर ऑक्सी लगा दिया तो बहुत ज़्यादा, तो यहाँ पे आप उपयोग ना करें। अब आते हैं अंतिम बात की तरफ। ये इंजेक्शन इतने फायदे लिए हुए हैं तो इसके साथ साथ इतने नुकसान भी है। तो साथियों, कभी भी पशु चिकित्सक की सलाह या मौजूदगी के बगैर इसे यूज नहीं करना है। ये नहीं कि पशुपालक खुद यूज करने लगे, नुकसान कर सकता है, उसमें जिम्मेदारी आप खुद की रहेगी।